हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के स्टूडियो में हम सीख रहे हैं financial management. आज का वीडियो दोनों मीडियम के लिए यूजफुल वाला है, मैं दोनों मीडियम में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जो चैप्टर हम सीख रहे हैं उसका नाम है Cost of Capital, मूड़ी पड़तर। इस चैप्टर का फर्स्ट वीडियो होने वाला है। ये जो चैप्टर है आपका यूनिट नंबर 4 के अंदर है, जो प्रैक्टिकल होता है, जिसमें से आपको पता है कि Weighted Average Method भारी शेयर्स मूड़ी पड़तर का सम्स पूछा ही जाता है। तो आज वो हम सॉल्यूशन करने वाले हैं। इससे पहले इसी बुक के अंदर आपका लीवरेज का चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, रिक्वेस्ट है चेकआउट कीजिएगा प्लेलिस्ट में। साथ साथ में कैपिटल बजटिंग, मूड़ी बजट के रिगार्डिंग भी वीडियो अपलोड किए, वो भी जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। आज जो मेथड हम सीख रहे हैं वो है weighted average cost of capital, भारी शेयर्स मूड़ी पड़तर, जिसमें हम लेटेस्ट सम्स का सॉल्यूशन करने वाले हैं। 2020-21 के अंदर जो सम्स पूछा गया था 10 मार्क का, आज हम उसका सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो वीडियो को प्लीज एंड तक देखिएगा, कोई Query है तो मुझे comment कीजिएगा, और भी कोई सम्स चाहते हैं इस चैप्टर में तो उसके रिगार्डिंग भी आप comment कर सकते हो, और प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। वैसे बुक में सम्स नहीं है तो पेपर में से मैं आपके साथ सॉल्यूशन शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। दोनों मीडियम के लिए यूजफुल होने वाला है, मैं दोनों मीडियम के अकॉर्डिंग ही समझाने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख रहे होंगे क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर पूछा गया, क्योंकि यूनिट नंबर 4 का यहाँ ए करके 10 मार्क का पूछा गया, साथ साथ में बी के अंदर लीवरेज पूछा गया। इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी चैप्टर के रिगार्डिंग वीडियो अपलोड हो चुके हैं, चेक कीजिएगा। तो आज हम सॉल्व करने वाले capital cost of capital मूड़ी पड़ता है। तो सम्स देखिए यहाँ पर 10 मार्क का दिया गया, जिसमें दोनों तरह से सॉल्यूशन पूछा गया। एज अ बुक वैल्यू चौपड़ा कीमत के अकॉर्डिंग भी पूछा गया, एज अ मार्केट वैल्यू बाजार कीमत के अकॉर्डिंग भी पूछा गया। तो दोनों के अकॉर्डिंग आज के वीडियो में आपको सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ 4 टाइप की कैपिटल दी गई है, ठीक है। एक फर्स्ट इक्विटी शेयर मूड़ी, सेकंड दिया अर्निंग कमानी, थर्ड दिया प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, फोर्थ दिया डिबेंचर। यहाँ पे बुक वैल्यू भी दी गई है चौपड़ा कीमत, साथ में मार्केट वैल्यू भी दी गई है बाजार कीमत, और हमें जो Cost है वो दिया गया है, साथ साथ में आफ्टर टैक्स बोला गया है, कर वेरा पछी दिया गया है, तो उस वजह से थोड़ा कैलकुलेशन और ईजी हो जाता है। ये सम्स बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो चलिए पहले सॉल्यूशन देखते हैं। तो यहाँ पर सर जैसे आपको पता है कि दोनों मेथड मांगी गई है, तो पहले एज अ चौपड़ा मूल्य बुक वैल्यू हम सॉल्यूशन करने वाले, उसके बाद सेम टू सेम हम एज अ मार्केट वैल्यू बाजार मूल्य के हिसाब से भी हम सॉल्यूशन करेंगे। तो सबसे पहले जो भी हमारा यहाँ पर दिया गया है, सोर्स दिया गया है जो, वो राइट डाउन कर लेते हैं। यहाँ पर फर्स्ट हमें क्या दिया गया, इक्विटी शेयर कैपिटल। तो फर्स्ट यहाँ पर सॉल्यूशन बहुत ही ईजी है, ध्यान से समझिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। शेयर कैपिटल इक्विटी शेयर मूड़ी, आपको याद रखना हम चौपड़ा मूल्य के अकॉर्डिंग सॉल्यूशन करें, बुक वैल्यू, तो यहाँ पर चौपड़ा मूल्य ही लिखिएगा, ठीक है, बुक वैल्यू ही लिखिएगा। कितना दिया गया, 60,000 दिया गया। पहले हम वैल्यू लिख लेते हैं, उसके बाद कैलकुलेशन हम स्टार्ट करेंगे। सेकंड इसी तरह से अर्निंग, ठीक है, रिटर्न अर्निंग, मैं यहाँ जस्ट अर्निंग लिख लेता हूँ, राखेल कमानी, जिसकी अमाउंट बुक वैल्यू देखिएगा कितना दिया है, 20,000 दिया गया। प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। थर्ड टॉपिक है हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, ठीक है, जो दिया गया होता ही है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, ठीक है, प्रेफरेंस शेयर मूड़ी, जिसकी बुक वैल्यू चेक कीजिए, चौपड़े कीमत 10,000 दिए गया और लास्ट हमें दिया गया है, ये हमारा लॉन्ग टर्म होता है डिबेंचर, साथ में हमें लोन भी दी गई हो सकती है तो वो भी लेना है। जस्ट करंट का टॉपिक नहीं लेने का, जो करंट लायबिलिटी होती है चालू देवा वो नहीं लेना है आपको। यहाँ पर डिबेंचर बहुत ही ईजी टाइप का सम्स पूछा गया था, डिबेंचर जिसकी अमाउंट दी गई 40,000। अब देखिए सॉल्यूशन कैसे होना है, ध्यान से समझिएगा। अब तो सबसे पहले हमें यहाँ नेक्स्ट टेबल के ऐड करना Cost of Capital, पड़तर जो परसेंट में ही होता है, और यहाँ पे हमें डायरेक्ट दे दिया ही गया, कोई भी हमें पैराग्राफ में कुछ इंडिकेट नहीं किया गया, डायरेक्ट हमें दिया गया भाई 13%, 9%, 8% और 5%, और वो भी आफ्टर टैक्स ही दिया गया है। तो सेम it is आप लिख लेना, लेकिन बिफोर टैक्स होता तो हमको डिबेंचर में उसको आफ्टर टैक्स करना पड़ता है, जिसके रिगार्डिंग में मैं सम्स अपलोड करूंगा। देखिए मैं सेम टू सेम लिख रहा हूँ। फर्स्ट इक्विटी के लिए कितना दिया था 13%, तो परसेंट में ही दर्शा रहा हूँ जिससे आपको समझ में आए कि हमको परसेंट फाइंड आउट करना है। 9% यहाँ हमें कमानी अर्निंग के रिगार्डिंग दिया गया है Cost of Capital. फिर यहाँ 8% दिया गया प्रेफरेंस शेयर का, तो यहाँ लिखा गया 8%। उसके बाद ये डिबेंचर के रिगार्डिंग 5% दिया गया, तो डिबेंचर के लिए 5%, और ये आफ्टर टैक्स ही है इसलिए सेम टू सेम 5% ही लिखा जाएगा। बिफोर होता तो उसका आफ्टर जरूर करते। अब यार टोटल Cost निकाल लेना, सिंपल समझ गए होंगे, जो भी हमें वैल्यू दी गई है एज अ बुक चौपड़ा कीमत, और जो है Cost of Capital दिया गया है पड़तर, उसका क्या करना है आपको मल्टीप्लाई करना, मतलब 60,000 का 13% करना है। कैल्सी में परसेंट जरूर दबाइएगा तो आएगा 7,800 आएगा, परसेंट जरूर कीजिएगा। 20,000 का 9% कीजिएगा 1,800 आएगा। उसी तरह 10,000 का 8% कीजिएगा 800, 40,000 का 5% तो यहाँ आएगा 2,000। बस टेबल हो चुका कंप्लीट। अब टोटल कर लीजिए बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग टोटल कैपिटल कितनी हो रही है, मूड़ी कितनी हो रही है, यहाँ 1,30,000, वैसे टोटल सम्स में भी दिया गया था, यहाँ पे इसका टोटल कोई करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। इसी तरह टोटल Cost कितना फाइंड आउट हुआ है बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग, जो हुआ है हमारे पास 12,400। क्लियर। अब हम फाइंड आउट करते थे, फॉर्मूला अप्लाई कर लेते, जो Cost of Capital यहाँ पर निकलने वाला है as a weightage average method के अकॉर्डिंग Cost of Capital जो हम फाइंड आउट कर रहे हैं मूड़ी पड़ता है, जिसका फॉर्मूला बहुत ही बेसिक है, वैसे याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जो हमारा टोटल Cost निकला है, कुल खर्च या कुल पड़तर, ठीक है, वो आपको लिखना है टोटल Cost, या गुजराती में लिखे कुल पड़तर या कुल खर्च, अपॉन में क्या आएगा कैपिटल, जो मूड़ी है वो आने वाली है, जो बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग है, क्योंकि बुक वैल्यू की मेथड अप्लाई की है हमने इसके लिए। चाहिए तो आप बुक वैल्यू लिख सकते हो टोटल, मैं यहाँ टोटल कैपिटल नाम इंडिकेट करूंगा, टोटल कैपिटल कुल मूड़ी, समझ गए होंगे फॉर्मूला, इनटू में 100, टोटल Cost डिवाइड में टोटल कैपिटल, कुल पड़तर भाग्य कुल मूड़ी, समझ गए। इनटू में 100 जरूर लगाइए क्योंकि आंसर परसेंट में लिखना है। तो यहाँ पर 12,400 का हमारा Cost था टोटल, ठीक है, कुल पड़तर, और वहाँ पर चौपड़ा कीमत के अकॉर्डिंग जो मूड़ी है जो कैपिटल है वो 1,30,000 है, इंटू में 100 कीजिएगा, जिससे हमें परसेंट में आंसर मिल जाएगा 9.54%। ये हमारा आ गया फाइनल आंसर। I hope आपको क्लियर समझ में आया होगा। Query लगती है तो मुझे comment कीजिए। अभी सम्स कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि हमने ये चौपड़ा मूल्य के आधार पर हमने फाइंड आउट किया एज अ बुक वैल्यू। अब सेम प्रोसेस हमें अगेन सॉल्व करना है, लेकिन अब किस वैल्यू पर करना है, मार्केट वैल्यू पर करना है, बाजार कीमत पर करना है। चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं। सॉल्यूशन से पहले बोलना चाहूँगा Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे एग्जाम रिलेटेड आपकी न्यूज़ अपडेट की जाती है। सेम टू सेम एक एग्जाम्पल भी है कुमार प्रकाशन के अंदर, वो बोलना चाहूँगा जरूर कैलकुलेट कीजिएगा। कुमार प्रकाशन के अकॉर्डिंग इलस्ट्रेशन नंबर 12 दिया गया है, ये जरूर सॉल्व कीजिएगा। सेम पैटर्न का ही सम्स पूछा गया है। अगर आपके पास कुमार प्रकाशन नहीं है तो यहाँ पर मैंने दिखा देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लीजिए, उसको सॉल्व कीजिएगा। तो यहाँ इलस्ट्रेशन नंबर 12 है, तो जिसके पास कुमार प्रकाशन नहीं है इस सम्स का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और प्लीज़ इसको सॉल्व जरूर कीजिएगा, जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। क्लियर हो चुका होगा। चलिए अभी सम्स को सॉल्व करते हैं एज ए मार्केट वैल्यू, बाजार मूल्य के हिसाब से। सेम टू सेम वही हमारी सिक्योरिटी, यहाँ पे आप चाहो तो सिक्योरिटी लिख दो, जामीनगिरी लिख सकते हो, या फिर सोर्स लिख सकते हो, या फिर इसको फंड करके भी आप लिख सकते हो, भंडोल। तो पहला सेम it is, आप ध्यान से समझिएगा, मार्केट वैल्यू में थोड़ा सा समझने लायक टॉपिक आने वाला है। सेम it is हम लोग लिखने वाले। पहला जो हमारा था वही equity share capital, equity share capital, equity share मूड़ी। अब याद रखें हम मार्केट वैल्यू लिखना, कौन सी वैल्यू लिखना है, मार्केट, बाजार मूल्य लिखना है, जो मैं सम्स में दिया गया 1,20,000 पर। ध्यान रखिएगा कि हमारी जो बाजार कीमत में अकॉर्डिंग, मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग जो अर्निंग होता है ये, या फिर इसको रिजर्व, जो जितने रिजर्व होते हैं जिसमें अर्निंग भी आता है, अनामत है, उसकी वैल्यू दी नहीं गई होती है, पर सामने परसेंट दिया गया, इसके लिए उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी। लेकिन ये परसेंट नहीं दिया गया होता तो इसकी वैल्यू हम फाइंड आउट नहीं करते, क्योंकि उसकी कोई मार्केट वैल्यू होती नहीं है। क्यों? क्योंकि वो कैपिटल में ही इन्वॉल्व कर लिया जाता है। जो अनामतें होती है रिजर्व, वो शेयर कैपिटल में ही इन्वॉल्व कर लिया जाता है, इसके लिए उसकी कोई मार्केट वैल्यू अलग से इंडिविजुअल नहीं होती है। लेकिन अब परसेंट दिया है उस वजह से हमको फाइंड आउट करनी पड़ेगी, जो 1,20,000 के अंदर ही होगी। तो उसको कैसे करेंगे, ध्यान से समझिएगा, बस यही पॉइंट यहाँ इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अर्निंग लिखा जा रहा है क्योंकि यहाँ पर दिया गया है इसलिए, वरना नहीं करता। 1,20,000 में से कैसे अलग करेंगे, तो ये बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग आपको अलग करना है, ये हमारा बेस बन जाएगा, आधार बन जाएगा। तो आप रेशियो भी बना सकते हो, क्योंकि यहाँ पर रेशियो क्लियर हो रहा है, 6 और 2 है, तो 6 2 को भी 2 से कट करेंगे तो 3 जैम 2 क्लियर हो रहा है। अगर रेशियो नहीं बना तो टोटल मूड़ी को लेके भी आप डिवाइड कर सकते हो कि 1,20,000 इंटू में 60 डिवाइड में टोटल कितना है 80,000। समझ पा रहे हो? 1,20,000 इंटू में 20 डिवाइड में 80,000, वरना रेशियो बन चुका है 3 जैम 2, टोटल कितना हो गया 5। तो 1,20,000 इंटू में 3 डिवाइड में 5, तो यहाँ पर 90,000 का बन जाएगा शेयर कैपिटल के नाम का। बाकी 2 के अकॉर्डिंग इसको कर लीजिए तो यहाँ पर बन जाएगा 30,000। ये डिस्ट्रीब्यूशन आपको रेशियो के अकॉर्डिंग समझ में आ ही रहा होगा, बेसिक आप जानते होंगे। मूड़ी को लेकर भी आप डिस्ट्रीब्यूट कर लीजिए डायरेक्ट, या फिर आप रेशियो बन रहा है तो उस तरह से भी कर सकते हो। ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा, Query लगती है तो comment कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अब अगला टॉपिक प्रेफरेंस शेयर मूड़ी, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, गुजराती वाले समझ गए होंगे। Same to same fourth number debenture, अब यहाँ पे भी मार्केट वैल्यू लिखना है जो हमें दी गई यहाँ पर देख रहे हो 11,000 शेयर कैपिटल, अगला दिया गया है डिबेंचर 38,000, हो गया क्लियर। अब यहाँ पर again same to same percent, cost वाला पड़तर वाला जो हमें दिया गया सेम it is, यही यूज़ करना है, कोई चेंजेस नहीं है, बहुत ही सिंपल समझा। 13%, 9%, इसके लिए अमाउंट कैसे फाइंड आउट किए वो समझ गए होंगे, डिस्ट्रीब्यूट किया है बेस ईयर के आधार पर, बुक वैल्यू के आधार पर। बस इसके अकॉर्डिंग भी हम लोग टोटल खर्च निकाल लेंगे, ठीक है। टोटल Cost कुल खर्च, तो 13% इसका कर लेंगे तो 11,700 आ जाएगा। 9% कर लीजिए इसका 2,700 आ जाएगा। 11,000 का 8% कीजिए 880 और 38,000 का 5% कीजिए तो 1,900 आ जाएगा। क्लियर हो चुका है। टोटल मान लीजिए इसी का 17,180 और टोटल कैपिटल, टोटल मूड़ी मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग, बाजार मूल्य के अकॉर्डिंग 1,69,000 है। तो बस अब समझ गए फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमारा क्या आंसर होने वाला है। बहुत ही सिंपल सम था। इलस्ट्रेशन नंबर 11 जरूर सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। और कोई भी वीडियो चाहते हो इस चैप्टर के रिगार्डिंग तो मुझे इसके रिगार्डिंग भी कमेंट कीजिएगा। फॉर्मूला समझ गए होंगे, टोटल Cost डिवाइड में टोटल कैपिटल, ये कौन सी कैपिटल है, मार्केट वैल्यू वाली कैपिटल, कुल पड़तर भाग्य कुल मूड़ी इनटू में 100, तो यहाँ पर 17,180 डिवाइड में कैपिटल मूड़ी 1,69,000 इंटू में 100, तो आपका आंसर आया 10.17%। तो ये हो गया फाइनल हमारा मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग, बाजार मूल्य के अकॉर्डिंग हमारा आंसर। कोई भी Query हो कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट कोई वीडियो चाहते हो इस चैप्टर में तो उसके रिगार्डिंग भी कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। और Instagram पे भी फॉलो जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.